जब भी हम अपने Flipkart पर order करते हैं और उसे ट्रैक करना चाहते हैं तो Flipkart application में ऐसा ही interface आ जाता है जिसमें हम वह बहुली देख सकते हैं order कब हुआ pack कब हुआ ship कब हुआ फिर ship के बाद direct delivery ही दिखाता है उसके बाद से हम कुछ नहीं क्या तो आईए इस वीडियो हम देखते हैं कैसे हम अपने प्रोडक्ट की या order की tracking ID जो दिखेंग आईडी हम उसको कैसे मालूम करते है step by step हम इस वीडियो में देखेंगे उस tracking ID हम जो चाहां उसके exact location चेक कर सकते हैं और step by step shipping के बाद से सारे delivery तक प्रोसेस हम tracking ID से चेक कर सकते हैं मेरा नाम है सल्मान और आप देखें टेक्रोलोजी मेक्रो चैनल सब्सक्राइब कर देजेगा चैनल को अगर आपना वित्तक नहीं किया तो सबसे पहले हम फिल्पकार्ट को ओपन करते हैं फिर फिर लाइन पर क्लिक करेंगे हम फिर उसके वाद सम्क्लिक करेंगे माई ओर्डर पर तो यह आगे प्रोडक्त हमारा देखी ओर्डर पैक्ड और सीब्ध हो सबसे उपर आता है यार ओडर आइडी लिखा वह यह ओडर आइडी है ट्रेकिंग आडी नहीं है इसे प्रोड़क्त की ओडर आइडी ओडर करने के नमबर है ठीक है दोस्तों हम इसको ट्रेकिंग प्रोड़क्त की लोकेशन कहा है क्या क्या है सब कुछ आप जानी गया है बलाल यही होता है E-card Logistics-क बाद जो भी नमबर्स होते है FMP से लेके जो 83 तक है पुर एक ही लाइन होगे यही ट्रेकिंग आईडी होता है या ट्रेकिंग नमबर होता है दोस्तों I hope कि वीडियो को ज़रूर पसंद आया होगा, पसंद आया तो शेयर कर दिजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, क्योंकि आपको ऐसा ही वीडियो नियो नोटिफिकर्स मिलते रहेंगे. Good bye and take care.